बुल्डोजर पर एक बड़ा वक्तव्य देकर सुप्रीम कोट ने एक बात साफ कर दिये कि ये देश समविधान से चलेगा बुल्डोजर जैसे अराजकता और निर्शनसता से नहीं चलेगा सुप्रीम कोट का आज का बयान ये फैसला की जब तक गाइडलाइन न बन जाए आप कोई बुल्डोजर नहीं चलेगा उन सब नफरती मुखमंत्रियों और नेताओं के मुँपर करारा तमाचा है जो नियाए पालिकाओं पर ताला लगवा कर बुल्डोजर जस्टिस को बढ़ावा दे रहे थे सुप्रीम कोटे तो यहां तक कहा है कि बुल्डोजर का महिमा मंदन मत करिये और महिमा मंदन करना भी नहीं चाहिए क्योंकि बुल्डोजर का मतलब है कि आपका पुलीस आपका प्रशासन सब कुछ फेल हो चुका है आप न्याय पालिकाओं पर ताला लगाना चाहते हैं और इसलिए आप बुल्डोजर चलाते हैं बुल्डोजर असल में अब नफरत का हिंसा का और राजनितिक प्रतिशोध का प्रतीक बन चुका है और बुल्डोजर का मतलब है एक ही वर्ग के खिलाफ एक ही समुदाय के खिलाफ नफरत की आँधी को भड़काने के लिए चलाया जाएगा ये अच्छा फैसला है इस फैसल बुल्डोजर जस्टिस पर पूरी तरह से प्रतिबंद लग जाएगा बुल्डोजर का सब भी समाज में कोई जगे नहीं है बुल्डोजर चलाने का काम अराजक तत्व और गुंडे मवाली करते हैं चुने हुए मुख्यमंत्री चुने हुए प्रतिनितियों को इन चीजो से दूर रहना चाहिए और यही बात इस देश का उच्चुतम नेयाले कह रहा है